Welcome to my channel secret home remedies by beauty secrets body lotion for winter. Friends, आज हम बना रहे हैं एक ऐसा मॉइस्चराइज़र जो कि आपकी बॉडी को मॉइस्चराइज़ करेगा, आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा नरम मुलायम बनाएगा। जैसा कि हम सब जानते हैं कि सर्दियों की आमद आमद है और जैसे ही सर्दियाँ शुरू होती हैं साथ ही हमारी जो स्किन है बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है। स्किन बहुत ज़्यादा बेजान और खुरदरी हो जाने की वजह से इसको मॉइस्चराइज़ करना बेहद ज़रूरी है। कोशिश करें कि हमेशा अपनी स्किन को ज़्यादा से ज़्यादा मॉइस्चराइज़ रखें। तो चलें आज हम बनाते हैं एक बेहतरीन किस्म का नेचुरल bodylotion जो कि बहुत ही गुड मॉइस्चराइज़र है। इस bodylotion के इस्तेमाल से न सिर्फ आपकी स्किन बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज़ रहेगी बल्कि इसके साथ साथ आपके स्किन के बहुत ही मुख्तलिफ़ किस्म के जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो सब हल होने वाले हैं। ये bodylotion anti ageing है, यानी आपके चेहरे पर, आपकी स्किन पर से झुर्रियों का ख़ात्मा करेगा, रंगत को निखारेगा, आपकी जिल्द को बनाएगा यंग और ग्लोइंग। इसमें इस्तेमाल होने वाली तमाम अशिया बिल्कुल नेचुरल हैं, हंड्रेड परसेंट इफ़ेक्टिव है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इस रेमेडी को, इस लोशन को लड़के, लड़कियां, बच्चे, हर उम्र के अफराद इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलें इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। एक छोटी साफ़ प्लेट ले लें। सबसे पहले हम लेंगे एलोवेरा जेल। हम यहाँ पर फ्रेश वाला एलोवेरा जेल इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे मार्केट वाला एलोवेरा जेल। आप किसी भी कंपनी का या किसी भी ब्रांड का अच्छा सा एलोवेरा जेल बाय कर लें। हमें चूँकि इस लोशन को महफूज करना है इसलिए हम फ्रेश वाला एलोवेरा जेल इस्तेमाल नहीं करेंगे। मैं यहाँ पर एलोवेरा जेल ऐड कर रही हूँ फोर टेबल स्पून। Aloe vera gel बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है, इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। एलोवेरा जेल का इस्तेमाल हमारी स्किन को लंबे अरसे तक जवान और ख़ूबसूरत रखता है। हमारा सेकंड इंग्रेडिएंट है glycerin. glycerin का इस्तेमाल हमारी स्किन को नरम मुलायम बनाता है, चमकदार बनाता है। आप किसी भी मेडिकल स्टोर से बासानी glycerin ले सकते हैं, ज़्यादा महंगी भी नहीं है। glycerin इसमें हम शामिल करेंगे वन टेबल स्पून। आपको जितनी किसी भी इंग्रेडिएंट की मिकदार बताई जाए आप उसमें उतनी ही ऐड करेंगे, ना कम ना ज़्यादा। glycerin वन टेबल स्पून इसमें हम शामिल कर चुके हैं। अब हम इन दोनों चीज़ों को यानी एलोवेरा जेल और glycerin को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि थोड़ा सा ये स्मूथ हो जाए। थर्ड, अब हम इसमें शामिल करेंगे बादाम का तेल। बादाम का तेल भी आपको बासानी पंसार की शॉप से मिल जाएगा। बादाम के तेल का इस्तेमाल कम्प्लेक्शन और स्किन टोन को बेहतर बनाता है। बादाम के तेल में विटामिन ए पाया जाता है। बादाम के तेल में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। हमने बादाम का तेल इसमें शामिल किया है वन टेबल स्पून। अगर आपको एक्नी का प्रॉब्लम है तो उसके लिए भी बादाम के तेल का इस्तेमाल बेहतरीन है। अब आखिर में अब हम इसमें शामिल करेंगे vitamin E oil capsules. Vitamin E oil के कैप्सूल्स भी आप किसी मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं। विटामिन ई ऑयल में भी एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, आपकी स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है। विटामिन ई ऑयल का इस्तेमाल ड्राई स्किन के लिए बेहतरीन है। इसका इस्तेमाल हमारी स्किन स्ट्रक्चर को बेहतर बनाता है, हमारी स्किन को ग्लो देता है। मैंने विटामिन ई ऑयल के दो कैप्सूल्स इसमें शामिल किए हैं।
इन कैप्सूल्स को आप कैंची की मदद से साइड से कट कर लें और इसका ऑयल जो है वो बाहर निकाल लें, या फिर आप इसके लिए नीडल यानी सुई का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सुई की मदद से आप सुराख कर लें और ऑयल को बाहर निकाल लें। तमाम अज्जा जो यहाँ पर हमें चाहिए थे हम इसमें शामिल कर चुके हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो भी इसमें अज्जा हमने शामिल किए हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं और स्मूथ सा पेस्ट बन जाए। जैसे ही हम इसको मिक्स करेंगे ये आहिस्ता आहिस्ता सफ़ेद होना शुरू हो जाएगा और एक लोशन की शक्ल इख्तियार कर लेगा। इस लोशन को आप दिन में भी किसी भी वक्त इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी आप अपने चेहरे को, अपने जिस्म को वॉश करें, शावर लें, नहाएं, उसके बाद आप इस लोशन को अपनी पूरी बॉडी पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इस लोशन को अप्लाई करने के बाद आप घर से बाहर भी जा सकते हैं। इस लोशन को इस्तेमाल करें, साथ इस बात का भी ख्याल रखें कि पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें, क्योंकि जैसे ही विंटर स्टार्ट होता है हम पानी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कम कर देते हैं। अच्छे से अब हम इसको मिक्स कर चुके हैं। अब मैं आपको बताऊंगी कि आपको इसको किस तरह से अप्लाई करना है। इस लोशन को आप रात को सोने से पहले यूज़ करेंगे। इस लोशन को इस्तेमाल से पहले आप अपने चेहरे को, हाथों को, पाँव को या जहाँ जहाँ भी आपने इसको अप्लाई करना है अच्छे से वॉश कर लें। उसके बाद अपनी स्किन को ड्राई कर लें। अपने फिंगर्स की मदद से इस लोशन को आप अप्लाई करेंगे। चेहरे पर, हाथों पर, पाँव पर, आप चाहें तो इसको पूरी बॉडी पर भी अप्लाई कर सकते हैं। जब भी आप किसी क्रीम या लोशन का इस्तेमाल करें, अपनी नेक यानी गर्दन को कभी भी इग्नोर मत करें, क्योंकि गर्दन पर सबसे पहले रिंकल्स आते हैं। छोटी डब्बी या जार ले लें, उसको धोकर अच्छे से खुश्क कर लें और इस लोशन को उसमें डालकर महफूज कर लें। इस लोशन को आप फ्रिज में नहीं रखेंगे, क्योंकि विंटर है तो इसके लिए फ्रिज में रखना इसको ज़रूरी नहीं। आप इसको रूम टेम्परेचर पर ही रखें। इस लोशन को शीशी में निकालने से पहले इस बात की तसल्ली कर लें कि जो शीशी आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो मुकम्मल तौर पे खुश्क है। इस लोशन को आप बासानी वन मंथ तक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने इस लोशन को महफूज करना था, यही वजह है कि हमने इसमें मार्केट वाला एलोवेरा जेल इस्तेमाल किया है, और अगर हम इसमें फ़्रेश वाला एलोवेरा जेल इस्तेमाल करते तो वो ख़राब हो जाता। जितना लोशन हमने बनाया है एक शख्स इसको पूरा मंथ इस्तेमाल कर सकता है। अगर ज़्यादा लोग इसको इस्तेमाल करना चाह रहे हैं तो आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा लें। दिन में, रात में, किसी भी वक्त आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अपनी बॉडी को, अपने स्किन को ज़्यादा से ज़्यादा हाइड्रेट रखें, मॉइस्चराइज़ रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करें। अच्छी स्किन के लिए प्रॉपर नींद लेना भी बेहद ज़रूरी है। टाइम से सोएं, टाइम से उठें, जल्दी सोएं, जल्दी उठें। खुश रहें और अपने आसपास के लोगों को भी खुश रखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.